इस लॉकडाउन के दौरान हाउसवाइफ्स या गृहिणियों के अलावा आप सभी ने रसोई घर में कुछ न कुछ काम अवश्य किया होगा, उसकी देखभाल की होगी और उसमें से एक प्रमुख कार्य है बर्तनों का। आपने बर्तन धोए भी होंगे, पोछे भी होंगे और साफ करके उसको निर्धारित जगह पे उसको रखा भी होगा। तो ये काम किसी ने कम, किसी ने ज्यादा, लेकिन किया सभी ने है। थोड़ा बहुत हर एक आदमी काम किया है। इस लॉकडाउन ने हमें ये चीजें सिखा दी हैं जो कि हम पहले शायद ही कभी करते हो। लॉकडाउन के द्वारा हमें ये सब सीखने को मिला है। तो जब आप ये बर्तनों की रख रखाव कर रहे होंगे तब आपको सोचना होगा कि ये बर्तनों की शेप ऐसे क्यों हो जाती है, कैसे बर्तन बनाए जाते हैं, कैसे इनकी गहराई दी जाती है, कैसे इनकी मोटाई दी जाती है, कैसे इनका शेप दिया जाता है। ये आपने जरूर सोचा होगा। तो इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूं, जस्ट इलस्ट्रेशन है। ये मान लीजिए एक आपकी स्टेनलेस स्टील या एल्यूमिनियम की शीट है या स्ट्रिप है और यहां से आप एक प्रेशर लगाते हैं। ये शेप इसकी अलग अलग हो सकती है और ये पंच के द्वारा आप इसको पंच करते हैं। तो ये धीरे धीरे पंच होते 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 ये करीब करीब इस गहराई तक पंच हो जाएगा। फिर आप इसको निकाल लेते हैं। तो यहां से लेके और यहां तक, यदि मैं बोलूं यहां से लेके यहां तक, या एक ये देखिए ये भी आपका शेप एक आ रहा है, तो इस जगह से लेके इस जगह तक की गहराई कैसे दी जाती है। तो ये कार्य बेसिकली एक प्रेस द्वारा किया जाता है। प्रेस यूज करते हैं, कई बार बेंड भी करना पड़ता है, कई बार फॉर्मिंग भी करनी पड़ती है मेंडल के ऊपर लगा के अलग अलग शेप देने के लिए, डिपेंडिंग अपॉन कि उसकी क्या गहराई है, कितनी आपकी रिक्वायरमेंट है। लेकिन इस कार्य के दौरान, आजकल ये काम वैसे मैकेनाइज भी हो गया है, लेकिन इस कार्य के दौरान कई बार यदि आपने जरूरत से ज्यादा उसको बेंड कर दिया तो वो हो सकता है वो सीट क्रैक हो जाए। तो यह सब जानने के लिए कि हम किस तक, इस किस हद तक उसको प्रेस करें, किस गहराई तक उसको प्रेस करें ताकि वो क्रैक ना हो और बर्तन हमारा रिजेक्ट ना हो जाए। तो इस चीज को देखने के लिए, जानने के लिए एक टेस्ट है जिसको हम कहते हैं Cupping Test, क्योंकि इसमें भी जब टेस्ट के बाद जो शेप होता है उसका कप की तरह ऐसा गोल शेप आ जाता है टेस्ट पीस का, तो वो हम करते हैं और इसको जनरली Erichsen Cupping Test भी कहते हैं।
तो इस पर्टिकुलर सीरीज में MQC-2 के पार्ट टू में मैं आपको इस Cupping Test के बारे में ही बताने वाला हूँ कि ये Cupping Test या Erichsen Cupping Test क्या होता है, कैसे किया जाता है, क्या इसके फायदे हैं, क्या नहीं है। ये सारा कुछ मैं इस पार्ट टू में कवर करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आएगा और यदि आपको ये पसंद आता है तो आप पसंद कीजिए, कुछ लिखिए, आप उसके ऊपर कमेंट दीजिए, अपने सुझाव भेजिए और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए। ये मैं आपसे उम्मीद करता हूँ। तो अब आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं ये प्रोग्राम शुरू करता हूँ, Erichsen Cupping Test part two में मैं JAGDISH CHAUBEY आप सबका अपने चैनल JAGDISH CHAUBEY पे स्वागत करता हूँ। जैसा कि इसके इंट्रो में मैंने आपको बताया, यह टेस्ट Erichsen Cupping Test कहलाता है और आज मैं इस स्लाइड में, इस पर्टिकुलर video में मैं आपको इस Cupping Test के बारे में बताने जा रहा हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं बताऊँ, इससे पहले जो मैंने आपको पार्ट रिलीज़ किया था, that was part one, क्या था वो है जॉमनी हार्डनेबिलिटी टेस्ट के ऊपर, जिसमें मैंने जॉमनी हार्डनेबिलिटी क्या होता है, क्या क्या इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, कहाँ करते हैं, लो हार्डनेबिलिटी और हाई हार्डनेबिलिटी जॉमनी क्या होती है, ये सारी चीज़ें बताई थी आपको। यदि आपने इस पार्ट को नहीं देखा हो तो अवश्य देखिए, क्योंकि ये पार्ट बहुत ही ज़रूरी पार्ट है मेटलर्जिस्ट के लिए और ख़ास करके इस पार्ट के ऊपर मुझे काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स भी मिले हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये पार्ट टू भी जो है आपको उतना ही पसंद आएगा। तो चलते शुरू करते हैं प्रोग्राम। ये कुछ एक मेटलर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो जनरली मेटलर्जिकल टेस्ट में यूज़ किए जाते हैं। ये बस एक नॉलेज के लिए मैंने आपको दिखाया है। इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में मैं क्या कवर करने वाला हूँ, पर्पज़, ये टेस्ट क्यों हम करते हैं, इसका क्या पर्पज़ है, टेस्ट इक्विपमेंट क्या यूज होते हैं, टेस्ट प्रोसीजर्स क्या हैं, प्रिकॉशंस क्या लिए जाते हैं ड्यूरिंग टेस्टिंग, और प्रॉब्लम्स और उसके पॉसिबल क्या-क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं, इसके बारे में मैं जिक्र करूंगा इस पूरे video में। सो, पहले तो purpose, the Erichsen Cupping Test is done to determine formability of sheet and strips. इसका यह मतलब हुआ कि इसका पर्पज़ क्या है, हम क्यों करते हैं। पर्पज़ इसीलिए कि हम किसी भी शीट की या अथवा स्ट्रिप्स की उसकी Formability, Formability कहते हैं कि उसको जिस भी आकार में उसको डालना चाहो वो उसमें डल जाए। तो उस तरह की Formability को करने के लिए हम इसको टेस्ट करते हैं कि ये उसके योग्य है कि नहीं है। दूसरा एक डेफिनेशन है इसका, the Erichsen Cupping Test is a ductility, ये सी इसमें छूट गया है मुझसे, इसको आप Ductility पढ़िए। Ductility test which is employed to evaluate ability of metallic sheet and strip to undergo plastic deformation in stretch forming. ये भी यही कह रहा है कि जो Cupping Test है वो क्या करता है, वो एक मेटेलिक सीट या स्ट्रिप के ऊपर उसकी जो Ductility है, इनकेस जो Formability होती है वो Ductility से रिलेटेड होती है। तो एक तरह से Ductility टेस्ट भी है कि किस हद तक उसको हम चेक कर सकते हैं प्लास्टिक डिफॉर्मेशन देके, ताकि वो टूटे ना, क्रैक ना, उससे पहले की जो सिचुएशन है उसको देखने के लिए हम इसको किया जाता है। और तीसरा एक है the Erichsen cupping test is use to determine the deep drawing capability of sheet and strip. ये भी पर्पज़ यही है इसका कि इसको हम इसीलिए करते हैं कि हम ये जानना चाहते हैं कि ये जो सीट और स्ट्रिप है ये किस हद तक डीप ड्रॉन की जा सकती है, किस गहराई तक इन्हें डीप ड्रॉन किया जा सकता है। इस चीज़ को जानने के लिए भी हम ये Cupping Test करते हैं। सो Cupping Test के क्या क्या इक्विपमेंट है, देखिए ये जो दिखाया जा रहा है ये एक cupping Erichsen cupping test machine है जो कि टोटली कवर्ड है, आपको इसमें कुछ नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन इसको इसका कवर खोल के फिर करना पड़ता है। ये एक अलग से है जो कि आजकल डिफरेंट मैन्युफैक्चरर बना रहे हैं Cupping Test, ओपन टाइप का है ये। इसमें ये लैंप यहाँ लगा हुआ है, ये इसकी ये है व्हील है जो कि इससे, और ये इसके भीतर ये मेंटल होता है। सीट जो ये स्लॉट दिख रहा है आपको, इसको वर्टिकली यहाँ रखते हैं ऐसे, और इसके थ्रू इसको दबाया जाता है, और फिर इस लैंप के थ्रू यहाँ से देखा जाता है कि वो सीट क्रैक तो नहीं कर रही है। जैसे ही वो सीट क्रैक करती है, आर पार हो जाती है, हम टेस्ट को रोक देते हैं और उसकी गहराई जो कि ये कैलिब्रेटेड होता है, ये जहाँ जितना ये चलता है ये प्रेस करने वाला, ये कैलिब्रेटेड होता है, तो ये पता चल जाता है कि कितना हमने ये प्रेशर लगाया और ये किस हद तक की गहराई तक इसको गया है जब ये क्रैक हुआ है। तो, तो ये सारा कुछ इससे पता चल जाता है। ये इसका एक स्केच डायग्राम है, सेम चीज़ है। ये देखिए, ये एक स्ट्रिप, थिन स्ट्रिप है, ये पतली जो डबल लाइन दिख रही है, यहाँ से ये पिस्टन है इसका, ये इसका शेप है, ये इसको बाहर से इसको, जैसे मैंने यहाँ आपको दिखाया था सेम चीज़, बाहर से इसको प्रेस करते हैं और प्रेस करके इसको दबाते जाते हैं और ये जाके यहाँ तक जैसे ही ये क्रैक होता है इसके बाद इसको छोड़ देते हैं। तो इस मशीन के थ्रू हमें उसकी स्ट्रेंथ का भी पता चल जाता है, कितना कितना लोड वो झेल सकता है और क्या गहराई तक वो जा सकता है। तो ये चीज़ें पता की जा सकती हैं इस मशीन के द्वारा। टेस्ट प्रोसीजर्स, स्टेप्स, क्या क्या स्टेप्स हैं देखिए। ये तो standard B I S standard, Indian standard है one zero one seven five dash ninety one nineteen ninety three, B S I S one zero one seven five part one nineteen ninety three, इसको करेक्ट कर लीजिए। क्या क्या इसमें पार्ट्स हैं देखिए। पहला चीज़ है <clears throat> इसको जो उसके कॉन्टैक्टिंग सरफेस हैं, जो सीट सरफेस के और जो आपका जो पिस्टन है या जो पंच है जिसके थ्रू प्रेस किया जाता है, उसके ऊपर हम थोड़ा ग्रीसिंग कर लेते हैं, लाइट ग्रीसिंग कर लेते हैं ताकि ये स्लिप ना हो और इसका कॉन्टैक्ट बराबर बना रहे सीट के साथ। उसके बाद हम इसको क्लैंप करते हैं टेस्ट पीस को करीब करीब टेन किलो न्यूटन फोर्स के थ्रू इसको पूरा क्लैंप करते हैं, अच्छी तरह से टाइट होना चाहिए ये चीज़, अदरवाइज ये कई बार ये पीस इसमें से स्लिप कर जाता है। तो bring the punch in contact with the test piece, measurement to start at this point. जैसे ही आप इसको कॉन्टैक्ट में लाते हैं पंच को सीट के साथ, उसके बाद से आपका ये मेजरमेंट शुरू हो जाता है कि किस डेप्थ तक ये जा रहा है और इसको प्रेस कर रहा है। साथ में इसका लोड का भी हमें पता चल जाता है। उसके बाद चौथा स्टेप है form the indentation by passing through the punch slowly and smoothly till through crack. ये जो मैं यहाँ बता रहा था आपको सेम चीज़ है कि उसको प्रेस करते हैं, पंच को प्रेस करते हैं स्मूथली और बड़ा यूनिफॉर्मली करते हैं, बहुत झटके से नहीं किया जाता ये टेस्ट, अदरवाइज आपको रिजल्ट कभी अच्छे नहीं मिलेंगे। और तब तक करते हैं जब तक ये थोड़ा सा क्रैक ना हो जाए, आर पार क्रैक होना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ सरफेस पे क्रैक नहीं होना चाहिए, आर पार आपको दिखना चाहिए क्रैक, उसे हम कहते हैं थ्रू क्रैक। तो ये जब तक ना हो जाए तब तक उसको हम प्रेस करते रहते हैं। उसके बाद terminate the punch once crack appear, जैसे ही आपको क्रैक दिखाई पड़ा आप वो जो पंच आप कर रहे थे उसको हटा लेते हैं आप पंच को। और फिर आप measure the depth of the penetration in millimetre, हम फिर सरफेस से उसका डेप्थ मिलीमीटर में मेजर करते हैं, या फिर ये कैलिब्रेटेड होता है, इसके ऊपर आप मेजरमेंट डायरेक्टली कर सकते हैं। इसका जो ड्रम होता है जब जब घुमाते हैं तो उसके साथ साथ मूव करता है और वो पूरा फॉर्मेटेड होता है, तो उसको आप चेक कर सकते हैं कि कितने हद तक आपने उसको डीप पेनिट्रेशन किया है। और लास्ट जो है वह है Cupping Index, जो कि कुछ नहीं बल्कि जो डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन है in millimetre, in terms of कितने मिलीमीटर वो प्रेस करता है, उसको हम कहते हैं Cupping Index. तो ये सारी चीज़ें इस टेस्टिंग के द्वारा ये प्रोसीजर है इसका किया जाता है। यदि आपको ज़्यादा डिटेल देखना हो तो आप ये जो मैंने Indian standard one zero one seven five part one nineteen ninety three लिखा हुआ है, इसको आप डिटेल में देखिए, बहुत कुछ और आपको मिलेगा इसमें। मैंने तो इसमें से मुख्यतः बातें आपको निकाल के आपको समझाने के लिहाज से ये बनाया है, तो आप चाहें तो इंडियन स्टैंडर्ड को भी रेफर कर सकते हैं। इसके टेस्टिंग के दौरान हमें क्या-क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए देखिए। तो पहला है the special spherical surface should always be in contact with the test piece. ये जो उसका पंच वाला जो स्फेरिकल पोर्शन है, तो वो स्फेरिकल पोर्शन हमेशा टच में रहना चाहिए सीट के, वो अलग नहीं रहना चाहिए। इसी के लिए हम आप उसके ऊपर थोड़ा ग्रीस वगैरह भी लगाते हैं ताकि वो टच में रहे। The test piece should always be flat, smooth and without foreign matter. जिस चीज़ को भी आप टेस्ट करना चाहते हैं, वो चाहे वो एल्यूमिनियम हो, चाहे वो स्टील हो, चाहे ब्रास हो, वो फ्लैटनेस होनी बहुत ज़रूरी है, स्मूथ होना चाहिए और कोई भी उसके ऊपर फॉरेन मैटर वगैरह, डर्ट पार्टिकल वगैरह नहीं होना चाहिए, अदरवाइज ये टेस्ट को इफेक्ट करेंगे।
थर्ड जो है, no burn and distortion allowed in the test piece. ये भी बहुत देखना जरूरी है कि कोई भी बर मार्क वगैरह या बर्स ना हो तथा कोई डिस्टॉर्शन ना हो पीस में, टेढ़ा मेढ़ा ना पीस हो, फ्लैट का होना बहुत ज़रूरी है। ये आपको कंफर्म करना पड़ेगा, कोई साइड में बर्स वगैरह ना हो, अदरवाइज टेस्टिंग इफेक्ट हो जाती है। चौथा जो पॉइंट है, the test piece can always be circular और rectangular, but the width और diameter should not be less than 90 millimetre. ये एक उस टेस्ट पीस की एक रिक्वायरमेंट है कि वो चाहे रेक्टेंगुलर भी हो सकता है या सर्कुलर भी हो सकता है, लेकिन उसकी जो डायमीटर या विड्थ जो है वो 90 मिलीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए। इतने आपको मिनिमम टेस्ट पीस की ये रिक्वायरमेंट है। लास्ट जो प्रिकॉशन है, the distance between the centre of indentation of edge of the test piece should be equal to 45 millimetre and the distance between the centre of the two indentation should be at least 90 millimetre. इसका ये मतलब हुआ कि जो पीस है उसके एज से लेके जहां आप उसका सेंटर ऑफ इंडेंटेशन जहां आप उसको प्रेस कर रहे हैं वो कम से कम 45 मिलीमीटर होना चाहिए गैप, इससे कम में नहीं होना चाहिए। एकदम ये नहीं कि उसके एज के आसपास ही आप कर रहे हैं टेस्ट तो आपका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। दूसरा ये है कि यदि एक बड़ी शीट के ऊपर आप दो टेस्ट करते हैं तो दोनों इंडेंटेशन जो आपका पड़ता है उसके ऊपर कम से कम 90 मिलीमीटर का डिफरेंस होना चाहिए, बहुत क्लोज नहीं होने चाहिए आपस में दोनों इंडेंट। तो ये सारे प्रिकॉशन ड्यूरिंग टेस्टिंग लिए जाते हैं। प्रॉब्लम्स क्या इसमें आ सकती हैं? प्रॉब्लम बेसिकली इसमें एक तो यही है कि the test piece slips during testing. कई बार हमने देखा है जब टेस्ट पीस करते हैं थोड़ा सा जोर लगाया टेस्ट पीस स्लिप करके गिर गया, तो बार बार उसको एडजस्ट करना पड़ता है। इसके लिए आपको जो उसकी क्लैंपिंग है उसको बहुत रिजिड और टाइट करना पड़ेगा, जिसमें हमने ये दिखाया करीब टेन किलो न्यूटन फोर्स लगता है। इसके थ्रू आप इसको पूरा अच्छी तरह से रिजिडली टाइट कीजिए ताकि वो स्लिप ना हो, अदरवाइज फिर आपकी वो टेस्टिंग ख़राब हो जाएगी। दूसरा इसमें प्रॉब्लम आती है कि test results are not consistent. ये भी कई बार जरूरी कि कई बार आपको एक या दो पीस या तीन पीस चेक करने पड़ते हैं, तो इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो आप प्रेशर लगाते हैं, एक्सटर्नल प्रेशर लगाते हैं इसके ऊपर पंच के थ्रू इस पीस के ऊपर, वो स्लो और स्मूथ प्रेशर होना चाहिए ड्यूरिंग इंडेंटेशन। उसमें यदि आपने जल्दीबाजी कर दी, वो आपने उसका पहिया जल्दी घुमा दिया, तो कई बार वो रिजल्टिंग सही नहीं आती है और पीस क्रैक कर जाता है, आपको अंदाज़ा नहीं लगता कि कब ये क्रैक किया है। तो इसीलिए इसको बहुत स्लो और स्मूथली इसको प्रेशर उसको देना होता है। और कम से कम कोई किसी भी स्टील का यदि या मटेरियल का आपने निकालना हो, उसका Cupping Test वैल्यू निकालनी हो, तो कम से कम तीन पीस जरूर देखिए। तीन पीस का एवरेज ले लीजिए या जो उनमें से दो हाईएस्ट है उनका एवरेज ले लीजिए, लेकिन कम से कम तीन टेस्ट पीस आपने ज़रूर करने हैं।
तो ये जहाँ तक सवाल रहा Erichsen Cupping Test का, ये सीट बेसिकली ये टेस्ट जहाँ तक आप देखिएगा Sheet-Metal इंडस्ट्री में बहुत ही होता है। मैंने इंटरव्यू में बताया था कि जो बर्तन स्टील के बर्तन हैं, चाहे जो एल्यूमिनियम के बर्तन हैं, चाहे वो प्रेशर कुकर हो, चाहे वो सॉस पैन हो, चाहे वो आपका एक लोटा भी हो, कुछ भी हो सकता है, तो उसको बनाने के लिए ये सिस्टम यूज़ किया जाता है और उसके लिए ये Erichsen Test यूज़ करते हैं, ताकि जब हम बना रहे हों तो उसमें बर्तन में कोई क्रैक ना आए, उससे पहले ही हम उसको जो प्रेशर को रिलीज़ कर देते हैं। और जो हमें शेप चाहिए होता है वो शेप हम जो उसका मेंड्रल होता है या जो उसका पंच होता है उसमें वो आकार दे देते हैं, उसी शेप का आ जाता है, चाहे वो चौरस हो, चाहे वो गोल हो, चाहे अर्धगोल हो, ये सारा कुछ आप उसमें पंच में वो आकार दे देते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जब भी आपका टेस्ट रिजल्ट ठीक ना आए तो कम से कम तीन पीस आप ज़रूर देखिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको भी ये पार्ट छोटा तो ज़रूर है, लेकिन जो इसमें काम की चीज़ें थी वो मैंने आपको सारी बता दी हैं, पर्टिकुलरली Sheet-Metal इंडस्ट्री के लिए। जो लोग Sheet-Metal इंडस्ट्री में काम करते हैं उनके लिए ये बहुत ज़रूरी होता है कि सीट को अप्रूव करने से पहले Cupping Test करके देख लें, और Cupping Test की अपनी सारी रिक्वायरमेंट होती है, थिकनेस उसके हिसाब से कि क्या वैल्यू आनी चाहिए, वो सारा करके तब वो उसको अप्रूव करें। नहीं तो उनको ड्यूरिंग प्रेसिंग जब करेंगे, कुछ भी बनाएंगे तो पीसेस क्रैक होते रहेंगे और रिजेक्शन आपकी बढ़ जाएगी। तो इसके लिए ये Cupping Test का करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसके बाद में अब नेक्स्ट जो मेरा पार्ट है, पार्ट थ्री, ये आपका चारपी इम्पैक्ट टेस्ट के ऊपर होगा। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है मेटलर्जिकल टेस्टिंग का, इसे भी आप अवश्य देखिएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये पार्ट आपको पसंद आया होगा, और यदि आप इसे लाइक करते हैं तो लाइक कीजिए, आप इसमें कमेंट दीजिए, सुझाव दीजिए, कुछ और भी जो भी चाहते हैं आप मुझसे। और मैं इस, हर video के डिस्क्रिप्शन में अपना ईमेल आईडी दे देता हूँ, यदि आपको इसके अलावा कुछ और जानकारी चाहिए होगी तो आप मेरे ईमेल आईडी पे भी संपर्क कर सकते हैं। और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए। तो आपका इतना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और मैं अब ये प्रोग्राम यहीं समाप्त करता हूँ। इंतज़ार कीजिए मेरे पार्ट थ्री का चारपी इम्पैक्ट टेस्ट के ऊपर। Thank you, thank you very much.